हेलो दोस्तों, आप लोगों का स्वागत है हमारे चैनल पे और आज का वीडियो होने वाला है all spiderman movies के ऊपर। तो आज तक जितनी भी मूवीज में spiderman ने काम किया है या जो भी spiderman के ऊपर इंडिविजुअल मूवीज आई है, उन सारी मूवीज को मैं इस वीडियो में आपको सीक्वेंस वाइज बता दूंगा। अभी हाल ही में लेटेस्ट spiderman की नो वे होम रिलीज हुई थी और ऐसे सिचुएशन में रिलीज हुई थी जब कई सारे थिएटर्स में 50% ऑक्यूपेंसी ही चल रही थी, यानी किसी थिएटर में 500 सीट्स है तो उसमें की सिर्फ 250 सीट्स ही भरी जाती थी। ऐसे सिचुएशन में इसने इतना रिकॉर्ड ब्रेकिंग बिजनेस किया कि ऑलमोस्ट सारे सुपर हीरो फिल्म्स के रिकॉर्ड तोड़ दिए एक्सेप्ट एवेंजर्स एंड गेम। अब एवेंजर्स एंड गेम की बात करेंगे तो भाई वो मल्टीपल सुपर हीरो फिल्म थी। ये spiderman की इंडिविजुअल फिल्म होने के बावजूद इसने बहुत ही खतरनाक बिजनेस किया था। तो वो फिल्म देखने के बाद बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि यार spiderman हमको देखनी है तो स्टार्ट कहाँ से करनी चाहिए। तो मैंने सोचा क्यों ना आपको ये वीडियो बनाया जाए ताकि आपकी वो दुविधा खत्म हो जाए। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, नोटिफिकेशन बेल को हिट करके ऑल पे क्लिक करना, ताकि इसी तरह की जब मैं मार्वल्स डीसी कॉमिक्स के रिलेटेड फिल्म्स की कोई वीडियो बनाऊंगा तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाएगा। तो spiderman films की बात करें तो सबसे पहली spiderman फिल्म आती है spiderman, जो 2002 में रिलीज हुई थी। और ये फिल्म जब रिलीज हुई थी उस वक्त कोई भी सुपर हीरो की फिल्म जिस तादाद में आज आपको देखने को मिलती है कि एक साल में 5-6 तो सुपर हीरो की फिल्में आ ही जाती है कोई ना कोई, वैसा हाल उस वक्त बिल्कुल नहीं था। उस वक्त सुपर हीरो की फिल्मों को एक मजाक के तौर पे देखा जाता था, यानी उनको एक बच्चों की फिल्में करके सेकेंडरी ट्रीट मिलता था। और उस वजह से ये होता था कि सुपर हीरो की फिल्में आती जरूर थी लेकिन वो ढंग से ना बिजनेस कर पाती थी और बिजनेस कर भी लेती थी तो एक रेस्ट्रिक्टेड ऑडियंस सिर्फ उसके लिए बनी थी। और उसके पीछे कुछ रीजन भी था, क्योंकि फिल्मों का जो अप्रोच रखते थे डायरेक्टर्स लोग वो कुछ बच्चों को पसंद आए ऐसा रखते थे। लेकिन जब ये spiderman की फिल्म रिलीज हुई, इस फिल्म के जो डायरेक्टर थे सैम राइमी, इन्होंने इस फिल्म को इस तरह से ट्रीट किया था कि ये सिर्फ एक बच्चों की फिल्म ना लगे तो एक अडल्ट इंसान को भी देखते वक्त फील होए कि भाई ये एक अडल्ट फिल्म भी है। अडल्ट यानी ऐसा नहीं कि उसमें कुछ अडल्ट सीन है, तो ऐसी फिल्म की जिसमें अडल्ट लोग भी अपने इमोशंस इन्वॉल्व कर सके, उनको बचकांडी ना लगे ये फिल्म। तो उस तरह से ये डायरेक्ट करने की वजह से ये फिल्म ने उस वक्त भी रिकॉर्ड तोड़ बिजनेस किया था। उसने सारे सुपर हीरोज फिल्म के उस वक्त के जितने भी रिकॉर्ड थे वो तोड़ दिए थे। और ये फिल्म मेरे लिए पर्सनली बहुत ज्यादा स्पेशल है। इसके बाद सेकंड नंबर पे आती है spiderman 2। यही spiderman फिल्म का सीक्वल था जो 2004 में रिलीज हुई थी और ये अब तक की मानी जाती है सुपर हीरोज की जितनी भी फिल्में आई है उसमें से सबसे बेस्ट सुपर हीरो फिल्म मानी जाती है, क्योंकि इस फिल्म में जिस तरह से spiderman के इमोशंस को और उसकी कहानी को रिप्रेजेंट किया था वो हमें देखते वक्त बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगता कि हम किसी एक फैंटेसी मूवी देख रहे हैं, हमको एकदम ऐसा रियलिस्टिक फील होता है। जैसे कि इसमें एक ट्रेन का सीक्वेंस है, ट्रेन का कुछ ब्रेक फेल होता है या कुछ, मेरे को अभी एग्जैक्ट याद नहीं आ रहा है, बट उसमें जो spiderman उस वक्त वो ट्रेन को रोकने के लिए जो कोशिश करता है, वो सीन देखते देखते तो लिटरली थिएटर में मेरी सांसें रुक रही थी कि भाई आगे होने वाला क्या है, ये ट्रेन रुकेगी नहीं रुकेगी, क्या होगा। ये सीन देखते वक्त मैं आपको जरूर गारंटी देता हूं कि आपके बदन के रोंगटे खड़े हो जाएंगे। और इस फिल्म में आपको विलन के तौर पर डॉक्टर ऑक्टोपस को देखने को मिलेगा। इसके बाद थर्ड नंबर पे आती है spiderman 3। तो ये दो फिल्मों का ये तीसरा सीक्वल था जिसमें आपको Spiderman first time black suit पहना हुआ मिलेगा। जैसे कि इसके पहले की जो भी दो spiderman की फिल्में आई थी उनमें एक एक ही विलन थे। फर्स्ट पार्ट में विलन था ग्रीन गॉब्लिन, तो सेकंड पार्ट में विलन था डॉक्टर ऑक्टोपस। वहीं पे थर्ड फिल्म में एक नहीं दो नहीं बल्कि थर्ड पार्ट के हिसाब से इन्होंने तीन तीन विलन रखे थे। सबसे पहला विलन था वेनम, दूसरा न्यू ग्रीन गॉब्लिन। अभी न्यू ग्रीन गॉब्लिन कौन है मैं आपको एक्सप्लेन नहीं करूंगा, जब आप सीरीज देखोगे तो आप समझ जाओगे कि न्यू ग्रीन गॉब्लिन किसको बोला गया है, और सैंडमैन। तो ये तीन विलन्स के साथ इसकी फाइट दिखाई गई है। अभी हालांकि क्रिटिक्स को ये फिल्म उतनी पसंद नहीं आई, लेकिन मुझको पूछोगे तो ये फिल्म भाई one of the best Spiderman film मेरे लिए है, और आप लोग भी जब ये देखोगे तो आप इसको जरूर से एंजॉय करोगे। फोर्थ नंबर पे आती है the amazing spiderman जो 2012 में रिलीज हुई थी। अभी यहाँ पे इस सीरीज को इन्होंने कर दिया था पूरी तरह से रिबूट। इस फिल्म के डायरेक्टर थे मार्क वेब और इन्होंने एक नया spiderman हमारे सामने लाया। इसकी एक नई कहानी थी। हालांकि बहुत सारी चीजें जो है जो आपको फर्स्ट फिल्म से सिमिलर मिलेंगी, तो जिन्होंने फर्स्ट को ज्यादा पसंद किया है उनके लिए ये फिल्म एक्सेप्ट करना थोड़ा भारी पड़ता है, क्योंकि जैसे मेरी बचपन की यादें वो फिल्म के साथ ज्यादा जुड़ी हुई है, तो मुझे ये फिल्म देखते वक्त थोड़ा मेरा दिमाग में कंपैरिजन चल रहा था, तो मुझे ये उतनी पसंद नहीं आई। बट ओवरऑल अगर आप देखोगे तो ये फिल्म भी एक बढ़िया फिल्म थी। और इस फिल्म में एक इंडियन एक्टर ने काम किया है जिनका नाम है इरफान खान। इसके बाद फिफ्थ नंबर पे आई थी the amazing spiderman 2। ये मेरे ख्याल से इकलौती spiderman की फिल्म होगी जिसने बॉक्स ऑफिस पे उतना ज्यादा बिजनेस नहीं किया। बट अगर आप spiderman के फैंस को पूछोगे तो उनके लिए ये फिल्म एक ट्रीट थी, क्योंकि इन्होंने इस बार क्या किया, सेकंड फिल्म में ही तीन विलन दे दिए। एक इलेक्ट्रो नाम का विलन है, राइनो नाम का विलन है, और इसमें एक अलग ही ग्रीन गॉब्लिन आपको देखने को मिलेगा। और पर्सनली मुझे पूछोगे तो मुझे ये फिल्म कहीं से भी एवरेज नहीं लगी। जैसे इस फिल्म के रिव्यूज आए थे और फिल्म के रिव्यूज एवरेज आने के वजह से ये फिल्म जो है ये बॉक्स ऑफिस पे परफॉर्म नहीं कर पाई और इस वजह से इस फिल्म का भी थर्ड पार्ट हमें नहीं देखने मिला। अभी हम उम्मीद कर रहे थे कि spiderman की कौन सी फिल्म आएगी, क्या आएगी, लेकिन मार्वल बड़ा छुपा रुस्तम था। मार्वल ने बहुत बड़ी गेम की यहाँ पे हमारे साथ। सिक्स नंबर पे spiderman की जो फिल्म लाई वो इंडिविजुअल फिल्म थी ही नहीं, और उसको जब लाया गया फिल्म में तो उसको प्रमोट भी नहीं किया गया। हालांकि ट्रेलर में शायद प्रमोट किया गया था, मैंने उस वक्त ट्रेलर नहीं देखा था, लेकिन जब मैं थिएटर में देखने गया कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर और अचानक से spiderman की एंट्री थी, तो भाई वो मेरे लिए गूज बम्प्स वाले मोमेंट्स थे और भाई मैंने आपको बता दिया, अभी आपको बता दिया, क्योंकि अभी तो मोस्ट ऑफ लोगों को पता भी चल चुका है। लेकिन जब 2016 में ये फिल्म थिएटर में आई थी, एक्चुअली में कैप्टन अमेरिका सिविल वॉर एक मेरी फेवरेट फिल्म है ही, और स्पाइडरमैन के वजह से वो और ज्यादा स्पेशल हो जाती है। उसके बाद सातवें नंबर पे आती है स्पाइडरमैन होम कमिंग। तो मार्वल्स वालों को तो पहले से ही पता था कि स्पाइडरमैन की फैन फॉलोइंग इतनी तगड़ी है कि अगर वो फैन फॉलोइंग को कैच करना है तो हमें स्पाइडरमैन की इंडिविजुअल फिल्म लानी ही है। तो इस वजह से इन्होंने स्पाइडरमैन की होम कमिंग लाई। हालांकि इसको आप ओरिजिन स्टोरी नहीं बोल सकते क्योंकि इसमें ऑलरेडी ये स्पाइडरमैन बना हुआ है, क्योंकि पहली की जो दो सीरीज चालू हुई थी ओरिजिनल स्पाइडरमैन या amazing spiderman, उसमें वो कैसे स्पाइडरमैन बनता है उसकी पूरी कहानी थी। यहाँ पे एक्चुअली क्या किया इन्होंने कि वो ऑलरेडी स्पाइडरमैन बना है, सिविल वॉर में उसकी एंट्री करा दी है। जस्ट यहाँ पे इसको ऐसा दिखा है कि एक टीनेजर है जो 16-17 साल का लड़का है, वो चाहता है कि मैं जिम्मेदार पर्सन बनूं और इसकी वो कोशिश में लगा रहता है कि भाई मैं कुछ करके दिखाऊं। लेकिन आयरन मैन जो है वो उसका मेंटोर बनता है और उसको समझाता है कि भाई तू अभी तक तैयार नहीं है, जब तू तैयार होगा तब मैं तेरे को जो भी जिम्मेदारियां है वो दे दूंगा। अभी फिलहाल जो तू है तू अपनी कॉलेज लाइफ जी, लेकिन उसके दरमियान भी कुछ चीजें होती है। एक वल्चर नाम का इसमें विलन दिखाया है, वो कुछ कांड करता है तो उसको रोकने के लिए फिर स्पाइडरमैन कोशिश करता है और उसके साथ साथ क्या क्या होता है वो आपको इस फिल्म में देखने को मिलेगा। इसके बाद 8 नंबर पे आपको फिल्म देखनी है वेनम। हालांकि वेनम फिल्म में आपको कहीं पे भी स्पाइडरमैन देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन आप जब स्पाइडरमैन 3 देखे हैं तो आपको वहां पे वेनम का इंट्रो तो हो गया है, लेकिन वो वेनम एक अलग यूनिवर्स में एग्जिस्ट करता है, ये वेनम एक अलग यूनिवर्स में एग्जिस्ट करता है। और ये सोनी पिक्चर्स ने sony spiderman universe create किया है, उसकी ये इंडिविजुअल फिल्म थी। यानी कहीं पे तो हमें एक हिंट लग रही थी कि भाई जो स्पाइडरमैन है ये होम कमिंग वाला या कोई भी स्पाइडरमैन इस वेनम के साथ कनेक्ट होने वाला है, लेकिन अभी फिलहाल तो इन्होंने कुछ कनेक्ट नहीं किया है। लेकिन ये वेनम फिल्म जो है वो स्पाइडरमैन के यूनिवर्स की है, तो आपको देखना जरूरी है। क्या पता इन फ्यूचर कोई स्पाइडरमैन की फिल्म आए और उसके साथ वेनम को कनेक्ट किया जाए। और वाकई में ये वेनम की पहली फिल्म मजेदार थी, आप जरूर एंजॉय करोगे। इसके बाद 9 नंबर पे आपको देखनी है Spiderman into the Spider Verse. अभी ये फिलहाल जो एवेंजर्स की मार्वल सिनेमैटिक यूनिवर्स चल रही है उसमें ये कहीं पे भी कनेक्टेड नहीं है। ये एक एनिमेटेड फिल्म थी और इसके रिव्यूज मेरे ख्याल से अब तक की जितनी भी स्पाइडरमैन की फिल्में आई है उससे सबसे ज्यादा थी और इस फिल्म को बेस्ट एनिमेटेड फिल्म की कैटेगरी में ऑस्कर भी मिला हुआ है। तो आप समझ सकते हो कि ये फिल्म कितनी बेहतरीन है और इसके आगे जाके दो सीक्वल आने वाले हैं, वीडियो के एंड में उसके बारे में भी अपडेट दूंगा। टेंथ नंबर पे आपको देखनी है एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर। तो होमकमिंग के बाद डायरेक्ट इन्होंने स्पाइडरमैन को जो है वो इन्फिनिटी वॉर में डाला, लेकिन इन्फिनिटी वॉर एक ऐसी कहानी है कि जिसको आप डायरेक्ट देखने जाओगे सिर्फ स्पाइडरमैन के लिए तो वो समझना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, क्योंकि उसमें ऑलरेडी मल्टीपल हीरोज है जैसे कैप्टन अमेरिका में भी थे। लेकिन इसको समझना है तो थोड़ा आपको बैक कुछ फिल्में देखनी पड़ेंगी और वो देखनी है तो आप मेरी ये वीडियो जो है All Marvel Movies वाली, ये आप रेफर कीजिए। इसमें आपको मैंने सारी Marvel Movies कौन सी सीक्वेंस में देखनी है वो बताया है, और उसके बाद अगर आप ये फिल्म देखोगे तो ज्यादा बेटर हो जाएगा, तो आपको इसकी पूरी कहानी का मजा मिलेगा। इसके बाद इलेवेंथ नंबर पे आई थी एवेंजर्स एंड गेम। जिन्होंने एवेंजर्स इन्फिनिटी वॉर देखी है उनको पता होगा कि उसका ये डायरेक्ट सीक्वल थी, और इसमें भी आपको spiderman देखने मिलेगा। और सेम चीज मैं कहूंगा कि अगर आप इन्फिनिटी वॉर या पुरानी जो फिल्में हैं इसमें जितने भी सुपर हीरोज है, Iron Man, Captain America, Thor, Ant Man, Hulk, Black Panther, ये जो सब फिल्में हैं पुरानी या कैप्टन मार्वल हो गए, वो नहीं देखोगे तो आपको थोड़ी एवेंजर्स एंड गेम समझने में कंफ्यूजन हो जाएगा, क्योंकि ये थोड़ी इसका जो स्क्रीन प्ले था ना वो कंफ्यूजिंग था। और ये स्पेसिफिकली सिर्फ spiderman पे फोकस नहीं है, इसमें बहुत सारे कैरेक्टर्स है, वो सब समझना है तो पुरानी थोड़ी फिल्में देखिए, उसके बाद ये देखिए तो आपको मजा आ जाएगा ये फिल्म देखने में भी। उसके बाद spiderman फार फ्रॉम होम, अब ये एग्जैक्टली आप बोल सकते हो कि होम कमिंग का सीक्वल है। तो अभी देखिए spiderman फार फ्रॉम होम आप डायरेक्ट देखने जाओगे तो आपको एक चीज पहले ही बता दूं, इस फिल्म के ट्रेलर में ही टॉम हॉलैंड स्टार्टिंग में ही क्या बोलता है इस वीडियो में
The Spider-Man Far From Home trailer is about to play, but if you haven't seen Avengers Endgame yet, stop watching because there's some serious spoilers about to come up.
देख लिया। अगर आप वो एवेंजर्स एंड गेम देखे बिना ये फिल्म देखोगे तो आपको बहुत बड़ा स्पॉइलर मिल जाएगा, और वो स्पॉइलर नहीं चाहिए तो एंड गेम देखने के बाद ही ये देखिए। अभी इस फिल्म में spiderman को क्वेंटिन बेक नाम का एक आदमी मिलता है जो ये कहता है कि वो एक डिफरेंट यूनिवर्स का सुपर हीरो है। तो उसके साथ फिर spiderman काम करने लगता है, कुछ सुपर विलेनियस पावर जो धरती पे आई रहती है उनके साथ फाइट करने लगता है। और उसके बाद क्या होता है, क्या वो सुपर विलेनियस पावर को यहाँ से दोनों मिला के भगा पाते या नहीं भगा पाते, उस पूरे कंसेप्ट के ऊपर ये फिल्म है। उसके बाद थर्टीन नंबर पे आपको देखनी है Venom Let There Be Carnage. Venom जो आई थी उसका ये सीक्वल है, इसमें भी आपको डायरेक्टली spiderman नहीं देखने मिलेगा, लेकिन इसका एक पोस्ट क्रेडिटेड सीन है जिसमें आपको स्पाइडरमैन फार फ्रॉम होम का जो एंड हुआ था वो एंड का एक छोटा सा क्लिप देखने को मिलेगा। और वहां पे हमें कहीं तो लगता है कि यहाँ पे ये दोनों फिल्में कनेक्ट होने वाली है। वो क्या सीन है वो समझना है, और पूरा वेनम का भी यूनिवर्स है वो भी आपको समझना है, तो ये फिल्म आपको देखना जरूरी है कि क्या पता इन फ्यूचर शायद ये लोग कुछ spiderman और वेनम को साथ में ला ले। इसके बाद 14 नंबर पे आई थी स्पाइडरमैन नो वे होम। तो भाई ये एक ऐसी फिल्म थी जिसको किसी ने पसंद नहीं किया होगा, ऐसा हो ही नहीं सकता। मतलब जो भी spiderman फैंस थे उनके लिए ये फिल्म एक ट्रीट थी। जिन्होंने 2002 से स्टार्ट किया है ना spiderman की मूवीज देखना, उनके लिए तो ये बहुत बढ़िया फिल्म थी। और जिन्होंने अभी स्टार्ट किया उनको थोड़ा लग रहा होगा कि भाई यार, मतलब जिन्होंने डायरेक्टली जाके पहली फिल्म यही देखी होगी उनके लिए बहुत कंफ्यूजिंग चीजें रही होंगी कि भाई ये है, हो क्या रहा है फिल्म में, ये जो कैरेक्टर्स आ रहे हैं इस फिल्म में ये कहाँ से आ रहे हैं। तो ये पूरा आपको यूनिवर्स समझना है, तो जिस सीक्वेंस में मैंने बताया वैसे आप देखें तो आपको समझ में आ जाएगा। इस फिल्म के बारे में मैं ज्यादा नहीं कहूंगा वरना बहुत सारी चीजें स्पॉइल हो जाएंगी। और ये फिल्म मेरे लिए एक स्पेशल फिल्म है, जैसे 2002 की पहली spiderman स्पेशल थी वैसे ये भी एक स्पेशल फिल्म है। इसके बाद फिफ्टींथ नंबर पे आपको देखनी है मॉर्बियस। तो भाई मॉर्बियस एक ऐसी फिल्म है, इसके पहले डिस्क्लेमर दे दो कि इस पूरी सीरीज की अब तक की ना देखी हुई फिल्म है मैंने मॉर्बियस, क्योंकि ये फिल्म के जितने बेकार रिव्यूज आए थे और इस फिल्म की जितनी ट्रोलिंग सोशल मीडिया पे की गई थी। हमारे इंडिया में इतना नहीं हुआ था, लेकिन आप हॉलीवुड में जाके देखोगे उधर अमेरिका साइड वगैरह, तो इस फिल्म को बहुत ज़्यादा ट्रोल किया गया था और इस फिल्म की बहुत मतलब रिव्यूज़ भी गंदे थे, ऑडियंस को भी पसंद नहीं आई थी, ये टोटली रिजेक्टेड फिल्म थी। लेकिन मैं आपको इस सीरीज में इस फिल्म को क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि इसके भी पोस्ट क्रेडिट सीन में एक सीन है, हालांकि वो ट्रेलर में ही दिखाया था इस फिल्म के। देखो मतलब ये फिल्म का पता नहीं क्या प्रॉब्लम था भाई, इन्होंने ट्रेलर में डायरेक्ट पोस्ट क्रेडिट सीन में दिखाने वाले कैरेक्टर को रिवील कर लिया था। अभी जब ट्रेलर में दिखाया तो वो स्पॉइलर तो नहीं हो सकता, तो मैं बोल सकता हूँ। तो वो कैरेक्टर है स्पाइडरमैन होम कमिंग का जो विलन था वल्चर, उसको इन्होंने मॉर्बियस के पोस्ट क्रेडिटेड सीन में दिखाया। मतलब कहीं पे तो इनके दिमाग में कुछ तो चल रहा है कि कहीं पे तो कनेक्ट करना है इन सारे कैरेक्टर्स को, वेनम को भी करना है, मॉर्बियस को भी करना है। लेकिन जो स्पाइडरमैन नो वे होम के पोस्ट क्रेडिट सीन में कुछ चीजें दिखाई गई है, जिसका एक्सप्लेनेशन मैंने इस मेरी वेनम और मॉर्बियस वाली वीडियो में किया है, वो आप जाके देखिए तो आप समझ जाओगे। लेकिन उस वीडियो में आपको स्पॉइलर मिलेगा, तो अगर आप स्पाइडरमैन नो वे होम और वेनम नहीं देखे हो तो वो आप वीडियो मत देखिए। अगर आप देखे और आपको वो बीच में की जो कड़ी है वो समझनी है, वो एक्सप्लेनेशन जानना है, तो ही वो वीडियो देख लेना, ठीक है। खैर ये पंद्रह मूवीज अब तक रिलीज हो चुकी है। इसके बाद स्पाइडरमैन की फिलहाल लाइव एक्शन कोई मूवी नहीं आने वाली है, अब तक कोई अनाउंस नहीं हुई है। मतलब शायद ये पॉसिबिलिटी है कि एवेंजर्स की जो कैंग डायनास्टी और एवेंजर्स की सीक्रेट वॉर्स नाम की जो दो फिल्में आने वाली है 2025 में, शायद उसमें हमें स्पाइडरमैन जो होम कमिंग का स्पाइडरमैन है टॉम हॉलैंड, वो देखने को मिल सकता है, लेकिन अभी ये कंफर्म नहीं हुआ है। लेकिन 16 नंबर पे कंफर्म फिल्म है, इस फिल्म का नाम रहेगा Spiderman across the Spider Verse. Spiderman into the Spider Verse नाम की एक एनिमेटेड फिल्म आई थी, उसका सीक्वल आने वाला है अगले साल सेकेंड जून 2023 में, और उसके बाद 2024 या 25 में आएगी Spiderman beyond the Spider Verse. ये तीनों जो है ये एनिमेटेड फिल्म की ट्रायोलॉजी ये लोग शायद बनाएंगे, पता नहीं कितने पार्ट्स आगे बढ़ने वाले, लेकिन ये पहली फिल्म देखने के बाद मैं इतना गारंटी के साथ बोल सकता हूँ कि ये दोनों फिल्में देखने में भी उतना ही मजा आने वाला है। तो आपको ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताइए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना, चैनल पे फर्स्ट टाइम हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना। अब मिलते हैं एक और ऐसी वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।